तो गुद्मॉनिंग स्टुडेंट्स अभी तक मैं आपको चैप्टर 6 में एक्स्प्लीन कर चुका हूं स्कॉर कुछ पैटर्ण कैसे वन्स डिजिट को फाइंड करते हैं स्कॉर रूट क्या होता है इसकॉर रूट कैसे फाइंड करते हैं प्राइम फैक्टरिशन मेथट के चुरू इसको मैं आपको बता जुगा हूं आज मैं आपको 6.3 के कुछ रिमेनिंग क्योस्टेंस एक्स्प्लीन करूंगा ठीक है बहुत इंपॉर्टन कोस्टेन है सैनिक मिलेट्री और नवधिया एक्जाम के लिहाज से सो मेक्शूर कि आप इसे वीडियो को पूरा लाश कि अप्धें के दिखा ऊभागा दो दीन से मैं आपको एक स्टी करने को बोल applying के तुछ चीजू आपको बॉल रहें जादा से जादा आप वोट करो सभी लोग इसे पार्टिसिपेट करो ताकि उस चीज को इंप्रूब्मेंट उसी लेवल पर किया जा सके कैसे करते हैं इसका वीडियो में आप लोगों के ग्रूप में भेजा था वाटसप ग्रूप में और बता भी देता हूं कि आपको अपने मेरा होगा फिर प्लेलिस्ट होगा उसके बगल में आप देखो कम्यूनिटी होगा कम्यूनिटी सेक्शन में जाना है वहाँ पर आपको कुछ को मिलेंगे आप उत्पर वोट करो इसे पहला कोश्चन था कि आप ऑनलाइन ग्लास से कितना सैटिस्फाइड हो सैटिस्फाइड हो यस या नो तो वहाँ पर बहुत सारी स्टुडेंट्स ने करी वोटिंग बट अभी भी बहुत कम काउंट है तो हम इसको जज कैसे करें तो हंडेट परसंट पार्टिसिपेट करो आप उस वोटिंग में ताकि आप जज करके उस चीज को इंपरूफ या फिर चीज को कुछ साटिस्फेक्शन लेवल तक ले जा सकें ठीक है तो स्टार्ट करते हैं आजका लेक्शेर स्टुडेंट एक्सराइज सेक्स पॉइंट थ्री में कोस्टन नमबर फाइब पहले तो कोस्टन को रीड करेंगे अच्छे जे बिकॉस आधा जो अंसर एसका वो इस कोस्टन में ह की हाइड है चुपा हुआ है तो स्टार्ट करते हैं फॉर इच अब फॉल इंग नमबर फाइंड दा स्मॉलेस्ट होल नमबर बाइविच इट सूट भी माल्टी प्लाइट तो एस तो गेट अपरफेक्ट स्कॉयर नमबर आवसो फाइंड दा स्कॉयर रूट आप दा उन्हें आ गया होगा कि जो आपको नीचे कुछ नमबर सी तो मैंने दो ही लिखे हुए है बट इसमें बहुत सारी पार्ट है वह पार्ट आपको सॉल करने हैं एक पार्ट मैं आपको बताऊंगा बाकि सारे पार्ट आपको इसी तरीके बिल्कुल आज़ टीस सॉल करने है जो प्रोचीजर मैंने आपको बताया है नमबर चेंज होगा बस जैसे जिस प्रोचीजर समय आपको बता रहा हुं उसी प्रोचीजर आपको सोल करते रहना तो इसकी हिंदी बता देता हूं किसमें आपको सबसे पहले कोई भी नमबर है उसमें वह एक परफेट स्क्वायर नहीं है देखे ना जितने भी आपको पार्ट दियोंगे वह एक पर्फेट स्कॉयर नंबर नहीं है बट आपको बताना है कि कौन सा नंबर कौन सा नंबर उसो मैटिप्लाई करें ताकि वो गिवेन नंबर जो कि आपको दिया गया है वो गिवेन नंबर एक पर्फेट स्कॉय स्क्वायर नंबर बन जाए और जब पर फिर स्क्वायर नंबर बन जाएगा तो सका स्क्वायर रूड भी आपको फाइंड करना है तो पहला एक पार्ट में लिए हुआ है टूफटेट टूफटेट एट पर मैं आपको तूफ़ॉजन टूफवंटी एट का बता देता हूं जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम रिटेन नोट्स में दिया था तो साथ नहीं सोच पहाँ होगो तो यहां पर आप समझ दो तो तूफ़ॉजन टूफटेट का प्राइम फेक्ट्राइशन फाइंड करेंगे तो तो से सबसे पहले डिवाइड करेंगे अगर हो रहा है तो 27 और फिर 13 से रिवाइड करेंगे 13 जा 169 फिर 161 जा 13 तो इसका प्राइम फेक्टररीस नाया वहां इसको रिख लेते तो 2 multiplied 2 multiply 3 multiplied 13 तो स्टूइव आप क्या देख पा रहे हो सब्सक्राइब किसी निकालने के लिए तो पेर बनाएंगे तो तो पेर बन गया थर्टीन का पेर विल्सक्राइब सब्सक्राइब So here 3 is not in pair, so in 2028 we need to multiply 3 for making it perfect square, अगर यहां पर 3 का pair भी बन जाता, student, अगर 3 आ जाता कहीं से, तो क्या हो जाता, यह 2000, जो 28 है, यह एक perfect square number बन जाता, हो जाता ना, तो यहां पर यही 3 ही मुझे multiply करना होगा, ताक कि मैं 2028 को एक perfect square number बना सुकूं, ठीक है, तो यही अंसर है, तो student यहां पर देख लेते हैं कि इसका square root के आएगा, तो we are multiplying here, देखे, last में 3 जो है, that, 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 that करके मैंने लिखा हुआ, यह हम multiply कर रहे हैं, तो answer हुआ कि 3, we should multiply to make 2028 is a perfect square number, तो 2 multiply 13, अब इस pair में से एक नंबर आप निकालते हो, 2, 13, and 3 को आपसे multiply करके, answer जो आया हूँ, 78 आगया, ठीक है student, तो 78 ही उस perfect square number का square root हो जाएगा, जो कि 3 multiply करने पर आया था, ठीक है student, समझ में आगया होगा यह, तो यह multiply वाला question किसे प्रॉब्लम नहीं होगी, एक बार repeat कर देता हूँ, सबसे पहले आप जो भी given number है, उसका prime factorization निकालोगे, prime factorization निकालने के बाद, उसके pair बना होगे, जिस भी number का pair नहीं मनना होगा, that means, उस number को ही, आपको multiply करना है, क्योंकि अगर multiply कर दोगे उस number को, तो pair बन जाएगा, और वही perfect square number बन जाएगा, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप उसका number का multiply करके, फिर उसके pair को, उसके pair में से, एक एक number जैसे कि मैंने इस line में किया हुआ है, एक एक number बहार दिकाल करके, आप उसको multiply कर दोगे, तो उस perfect square number का square root find हो जाएगा, जो कि आपको find करना है, अब आते हैं, next question में, question number 6 में student, for each of the following numbers, find the smallest whole number by which it should be divided, so as for get a perfect square, also find the square root of the square number so obtained, बिल्कुल वही question है, बट यहाँ पर आपको क्या करना है, कि कौन सा number multiply किया जाए, given number में, ताकि वह perfect square number बन जाए, तो अभी तक हम हम क्या कर रहे थे, जो extra number था, उसको multiply कर दे रहे थे, और यहाँ पर कौन सा number divide किया जाए, यहाँ पर कौन सा number divide किया जाए, ताकि वह perfect square number, तो जो extra number है, अगर उसी number को divide कर दो, तो वह हट जाएगा, जब वह हट जाएगा student, तो फिर वह perfect square number बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं, तो यहाँ पर आपको वही procedure follow करना है, इसमें भी दो question में से, से एक मैं आपको बता जाता हूँ, इसमें बहुत सारे part है, तो 2009 and 25 का मैं आपको बता जे रहाँ, तो first we need to find out the prime factorization of 2009 and 25, तो prime factorization देखिए, करा हुआ है मैंने, 5, 5, 25, 5, 8, 40 and 5, 5, 25, 5, 5, 5, 35, 3, 3, 9, उपर अलग 3 से divide हो जाता, पर नहीं करा हमने, तो आप कोशिस यह करो, आपके सबसे पहले smallest prime number से ही divide करो यहाँ पर, मैंने थोड़ा सा जल्द बाजी में 5 से divide कर दिया direct, तो आप करो गया, आप सबसे पहले smallest prime number से ही divide करो, जैसे अगर 2 से divide हो रहा है तो 2 से divide करो, ठीके न, उसके आप 3 से divide हो रहा है, 3 से divide करो, 5 से divide, बाद में करो, ठीके न, गलत नहीं है, बट आप procedure को follow करो, ठीके उसके बाद आते है, 5 multiply 5, multiply 3, multiply 3, multiply 13, तो student यहां क्या बच रहा है, किसका पेर नहीं बन रहा है, 13 is not a pair number न, यह एक pair number नहीं है, इसका pair नहीं बन रहा है, it is a non-pair number, that's why we will multiply 2009 and 25 by 13, so it's make a perfect square number, ठीके न, तो यह क्या बन जाएगा, perfect square number बन जाएगा, तो यहां पर यही अंसर हो जाएगा student, कि we need to multiply 13 in 2009 and 25 to make it perfect square number, तो 13 का हम जब divide कर देंगे उसके factorization में, तो हमें simple सा 5 और 3 मिल जाएगा, इस देखिए आपके सामने है, 5 और 3 उससे बाहर आ रहा है, pair से, और 5 multiply 3, that means 15, जो भी नया number बना, उसका square root student कितना आ गया, 15, सहुँद में आ गया होगा, बहुत easy है, उसमें multiply था, यहां पर divide आप कर रहा हो, जो pair नहीं बन रहा है, जिसका उसको आप divide कर दो को तो जहीर से बात है, कि वो भी एक perfect square number में convert हो जाएगा, ठीक है, उसके आदाते students, 7, यह question number था, 6, 7 और 8, आपको अपने मन से करना है, बता दूँगा मैं अभी, जो आपको exercise दिखाऊँगा, 9 number question है, और 10, यह एक जैसे है, 9 बता देता हूँ, और 10 आपका अपने मन से हो जाएगा, find the smallest square number, that is divisible by each of the number, 4, 9 and 10, condition, अच्छे से question को पढ़े, smallest, smallest को हम चीज मेंने आपको बताया था, याद करिये, class, 7 यह 6 में पढ़ा होगा, 7 में भी आपने ऐसे question पढ़े होगे, कि जब smallest होता है, तो क्या find करते है, highest कोई चीज निकालनी होते है, smallest में हमें इसा LCM find करते हैं, तो student यहाँ पर हम 4, 9, 10 का सबसे पहले LCM find कर लेंगे, और square number आपको find करना है, क्या find करना है, square number, तो जो LCM आना चाहिए, student वो एक square number होना चाहिए, नहीं अगर square number है, तो उसको square number में convert करना पढ़ेगा, कैसे, उसमें किसी number का multiply करके, ठीक है न, सबसे पहले हम 4, 9, 10 का क्या करते हैं, LCM find करते हैं, तो first we need to find the LCM of 4, 9 and 10, तो 4, 9, 10 का LCM find करेंगे, स्क्रीन में देख रहा होगा, LCM find करने का तरीका, तो 2 जा 4, 2, 9, 2, 5, 10, 2 बंजा 2, 9, 5, जो divide neuron को as it is रखते जाना है, फिसकोए 3 बंजा 3, 3 से 9, and 3 बंजा 1, and 3 बंजा 9, 3 बंजा 9, 3 बंजा 3, 5, 5 ऐसे रख दिया, 3 बंजा 1 हो गया, फिर 3 बंजा 3 हो गया, और यहां पर last में जो factorization आया है, उसको मैंने पूरा multiply कर लिया, तो answer यहां पर आ गया 180, यह LCM हो गया, 4, 9, और 10 का, आप देख लोगे, कि यह smallest number है, जो 4, 9, और 10, तीनों से ही divide हो रहा है, but student, आप देखोगे कि 180 is not an perfect square number, और यहां पर क्या कह रहा है, find the smallest square number, एक square number जो कि 4, 9, और 10 से divide हो रहा है, तो student यहां पर आपको इसका perfect square number find करने के लिए, आपको वही rule फॉलो करना पड़ेगा, जो आपने question number 5 में follow किया था, तो 180 के सबसे पहले क्या करेंगे, student, prime factorization, तो prime factorization तो आपको उपर लिखाईए, 2 multiply, 2 multiply, 3 multiply, 3 multiply, 5, तो इसमें किसका pair नहीं बनना है, 5 का pair नहीं बनना है, that's why we will multiply 5 by 180, so we will get 900, 900 is an perfect square number, and this is the smallest square number, which will be multiply by, exactly multiply by 4, 9 and 10, समझ में आगया होगा, कि सबसे पहले आपको करना क्या है, smallest number आपको find करना है, तो smallest के लिए आप LCM find करोगे, LCM find करने के बाद, आप देखो कि क्या वह एक square number है, नहीं है, तो आप तुरंद उसका prime factorization करके, उसको square number में convert कर लोगे, जिस number का pair नहीं बनना होगा, वो number आप उस LCM में multiply करके, square number बना लोगे, और वो ही आपका answer हो जाएगा, ठीक है student, तो यह रहा exercise, यह देखिए आपको remaining part उसका, समझ में आ गया होगा, so here we can check 5 is non pair number, so that we need to multiply 5 by 180, so 180 multiply 5, 900 is the smallest number, smallest square number which is exactly divisible by 4, 9 and 10, आप exercise में आपको दिखा देता हूँ, इसमें बाकी का जो एक, दो question है, 7 और 8 इसको भी explain कर देता हूँ, इसी में ही explain कर दे रहो, कुछ ज़्यादा concept नहीं है, इसमें, आच्छे तो question को read करोगे, तो आ जाएगा, ठीक है, तो 7 इस question देखते हैं, The students of class 8th of a school denoted 2,401 in all, the Prime Minister National Relief Fund, each student denoted as many rupees as the number of student in the class, find the number of student in the class, तो student यहाँ पर एक line बहुत important है, कि each student denoted as many rupees as the number of student in the class, तो बताओं, टोटल rupees कितने हैं, 2,401 कैसे आया है, कि जो number of student है, वो भी सेम है, और उनके number of rupees जो denoted किया है, वो भी सेम है, that means, सेम सेम का multiplication क्या होता है, square होता है, और वो square कहां से आया है, उसका result क्या आ रहा है, 2,401, तो अगर हम यहाँ पर 2,401 का square root निकाल दें student, तो वो number हमें मिल जाएगा, मिल जाएगा कि नहीं, तो यहाँ पर आपको prime factorization के help से, 2,401 का square root find कर देना है, थोड़ा language लिख करके करोगे, तो easy रहेगा, और last में जो answer लिखोगे, जो square root आएगा, वो ही इसका answer हो जाएगा, क्योंकि number of, आपको क्या पताने है, find the number of student in the class, तो number of student वो ही होंगे, जो square root निकलेगा, ठीक है, और वो ही, rupees भी contribute के होंगे, उन student ने, जो square root आएगा, क्योंकि दोनों की value क्या है, same है, तब ही, दोनों का आपसे multiply करके ही, total number of rupees आएगे, जो की class ने contribute किये, और वो rupees कितने है, 2401, 2401 का आपका prime factorization करके, उसके number के prime factorization में से pair बना करके, आप pair में से एक एक number को निकाल करके, multiply कर दोगे, तो इसका square root, find हो जाएगा, ठीक है student, यही question, बिल्कुल same to same, एर्थ में भी है, आपको read करके, अच्छे से question को need and clean writing में, सारे question, 5678910, यह आपको fair note book में करने है, ठीक है, make sure, जो मैंने आपको पहले lecture के पहले बताई थी चीज, voting वाली, उसको ध्यान रगना, day by day, मैं कुछ ना कुछ questions आपको दूँगा, आपको voting उसमें करनी, अपना 100% participate देना है, ताकि हम लोग चीज़ों को judge कर सकें, ओके, तो thank you so much, thank you for watching my video, have a nice day,